आप लोगों ने बहुत सारे जगों और बहुत सारे इसे Instagram Reels के अंदर देखा होगा Man in the Middle Attacks के बारे में तो वहाँ पर हम जब भी Network Painteration Testing करते हैं तो उस टाइम पर हम ARP Poisoning का बहुत ज़्यादा ही यूज करते हैं और Man in the Middle Attacks करने से पहले आपको ARP के बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी होता है So hello and welcome back guys मैं हूँ अनिली आदव and you are watching Cyber Guard Pound by Nate Roots और आज के इस वीडियो में हम Address Resolution Protocol के बारे में जानने वाले हैं जिसको कि आप simply समझ सकते हैं कि कैसे आपके Mac Address को IP Address Allot होता है और कैसे आपके IP Address को पता चलता है कि हां मैं इसी Mac Address से Connected हूँ So without making any delay, let's continue तो सबसे पहले हम देखते हैं What is ARP? मतलब Address Resolution Protocol It is a Network Protocol used to map an IP Address to a physical Mac Address in a Local Area Network This is necessary for the transmission of data packets over the network तो बिसके लिए जो ARP है वो एक तरह का प्रोटोकॉल है जो कि क्या करता है कि IP Address और Mac Address को एक दूसरे से Connect करता है Local Area Network के अंदर जिससे की data packet transmission किया जाता है और अभी हम जानते हैं कि आखिर यह कैसे काम करता है तो हमारे पास यहां पर 3 steps आते हैं सबसे पहले आता हमारे request इसके अंदर क्या होता कि जो device होता है वो communicate करता है दूसरे device से जो कि same network में connected होते हैं तो यहां पर जब communication build होता है तो जो broadcaster होता है वो ARP packets को request के form में send करता है और वहां पर पूछता है कि आखिर यह IP address किस MAC address से connected है और उसके बाद आता है हमारा response response क्या करता है कि यह बताता कि हाँ यही MAC address हमारे इस IP address के साथ connected है उसके बाद mapping आता है mapping क्या करता है कि वह MAC address को use करता है data packets को share करने में simply आप समझ सकते है कि अगर आप अपने device से दूसरे device के अंदर कुछ data को share कर रहे है तो वहां पर आप जब internet का use करते है तो वहां पर use में आता है IP address लेखिन उस IP address को कैसे पता चलेगा कि हम कौन से device के अंदर share कर रहे है क्योंकि वहां पर उसे भी पता होना चाहिए कि हम कौन से MAC address के साथ connected है तो वहां पर हमें reuse में आता है ARP protocol और यहां पर आप example के अंदर भी इसको simply समझ सकते हैं simply आपके पास एक computer है जिसका IP address है 192.168.1.2 और इसको send करना है दूसरे computer के अंदर जिसका IP address है 192.168.1.3 तो यह क्या करेगा कि एक ARP request send करेगा उस network के अंदर जिससे कि क्या होगा कि हमारा जो दूसरा computer है उसका IP address respond करेगा कि हां मेरे पास यह devices connected है मतलब हमारे पास यह MAC address added है और उसी के बाद यहां पर communication built होता है और data packets एक दूसरे से share किये जाते हैं और इसी तरह से हमारे पास एक और protocol आता है जिसको क्या हम बोलता है reverse address resolution protocol यह simply उसका reverse है मतलब जो ARP था उसका यह ठीक opposite version है यह क्या करता है कि जो MAC address होते हैं उनको एक IP address map करने में help करता है और इसका definition भी देख सकते हैं it is used to map a non MAC address to an IP address और इसका जो use होता है वो basically diskless workstation में होता है मतलब जिस device के अंदर disk नहीं होता है वहां पर इसको use किया जाता है जिससे की device को समझ में आए कि आखिर उनके पास IP address कौन सी है और वहां पर communication built हो सके और इसके अंदर भी हमारे पास दो point आता है जिसके मतलब से यह work करता है सबसे पहले हाता हमारा request जिसके अंदर क्या होता कि जो device होता है वो एक तरह से RARP request send करता है RARP server के उपर और वहां पर जैसे request चाता है उसके पास जो हमारा second point है response वो क्या करता है RARP server से जो mac address है उसको connect कर देता है और फिर यहां से communication build हो पाती है और इसके example में भी आप समझ सकते हैं a diskless workstation with mac address dot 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 sends the RARP server response with the IP address assigned to that mac address मलब simple से बात है एक हमारे पास diskless workstation है जिसके पास आप यह mac address देख सकते हैं क्या करता है कि एक तरह से RARP request send करता है RARP server के पास और RARP server क्या करता है उसको response करता है एक IP address के साथ जो कि उस mac address से assigned रहता है तो जैसे कि अभी आप समझ सकते हैं कि ARP के अंदर क्या था कि हमारा जो IP address है उससे communication build हो रहा था वहाँ पर पहले जो request जा रही थे वह आई-प अड्रेस के पास जा रही थी उसके बाद हमें पता चल रहा था कि कौन says mac address connected है लेकिन यहाँ पर ठीक उसका opposite है यहाँ पर हमारे पास सबसे पहले जो रिक्वेस्ट जाहेंग опас बास जाए गा और Mac address बताएगा कि कौन से IP address पर वो connected है जिससे कि वहाँ पर communication built हो पाएगी और इस तरह से हमारे पास आ जाते हैं proxy ARP तो proxy ARP क्या करता है कि जैसे कि अभी तक हम ARP और ARP के बारे में जान रहे थे वो सिर्फ local area network के अंदर होता है लेकिन proxy ARP क्या करता है कि जो wide area network होता है और different different जो networks होते हैं उनके बीच में communication को built कराता है इसका आप example भी देख सकते हैं proxy ARP allows a router to respond to ARP request on behalf of another device this enables devices on different networks to communicate as if they were on the same local network और उसके बाद आप देख सकते हैं कि आखिर ये काम कैसे करता है इसके अंदर हमारे पास 3 point आते हैं और उसके बाद फिर आता है हमारा response और फिर routing तो request के अंदर क्या होता है कि एक device ARP request send करता है IP address के उपर जो कि दूसरी network के अंदर connected है और उसके बाद जो response है जो कि हमारे network के अंदर connected है वो क्या करता है कि उस request को accept करता है और उसको response करता है अपने mac address से जिससे कि यहाँ पर proxy chain create होता है और दोनों के बीच में communication built होती है और फिर आता है हमारा पास routing तो routing क्या करता है कि जो data packets है जब connection built हो जाता है तो वहाँ से data packets को share करता है और यहाँ पर आप इसके example में भी देख सकते हैं जो कि है हमारा device A connected है network 1 के साथ जो communicate करना चाहता है device B के साथ जो कि network 2 में connected है तो यहाँ पर device A क्या करेगा एक ARP request send करेगा device B के लिए उसके IP address के उपर जो कि दूसरे network में connected है और फिर जो router है वो क्या करेगा दोने network को connect करेगा जिससे कि जो device A है वो packets को send कर पाएगा device B के अंदर इसी तरह से proxy ARP काम करती है और अभी हम इसको shortly revise कर लेते हैं सबसे पहले हमारा जो ARP हा उसमें क्या था कि हम IP address का यूज कर रहे था है अपने mac Address को connect करने के लिए या फिर मालो की अपने device CONNECT करने के लिए सबसे पहले हम अपने IP address की मंदब से packet को sent कर रहे थे मलब request sent कर रहे थे और दूसरे IP address से जैसे ही आड्रेस को find करने के लिए जब हमारे डिस्कलेश डिवाइस एक दूसरे के साथ connect कर रहा था तो वहाँ पर सबसे पहले हम request send कर रहे थे अपने Mac address के उपर और उसके बाद हमें Mac address बता रहा था कि उनके पास यह वाला आड्रेस connected है जिससे कि हम communication को build कर पा रहे थे और फिर आता है हमारे पास proxy ARP जो क्या कर रहा था कि दो network के बीच में communication को build कर रहा था यहाँ पर एक network से दूसरे network के अंदर ARP request send किया जा रहा था और वहाँ पर communication को build किया जा रहा था so I hope कि अभी तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आखिर ARP क्या है ARP क्या है और proxy ARP क्या है और अगर आपको यह चीजे समझ में आ गए होगी तो आगे मैं MITM का practical वीडियो लाने वाला हूँ उस चीज को भी आप अच्छे से समझ पाएंगे तब तक के लिए stay safe stay secure thank you and happy networking